Okay, so hello everyone, welcome to the fourth lecture of centroid and moment of inertia, and in this particular session we are going to solve a number of questions. आज है जो हम लोग इसको क्या करेंगे, फिनिश करेंगे और उसके बाद कल से है जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया का क्लास है जो स्टार्ट होगा। So let us start the first problem. First question is find the centroid of triangle. किसका निकालना है? ट्रायंगल का निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहली बात कि इसको हम लोग इसका डायमेंशन कुछ दे दें। इसका जो बी बेस है वो क्या है, बी है। बेस क्या है, बी है, और जो हाइट है वो एच, हाइट इसका एच है और बेस क्या है, बी बी है। तो इसको ऐसा करते हैं बी बाई टू और बी बाई टू में डिवाइड कर देते हैं। ऐसा क्यों कर रहे हैं अभी पता चलेगा। टोटल बेस कितना था, बी था, B by two, B by two में डिवाइड हो गया। अब चूंकि ये बाई एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल है, किसके अबाउट सिमेट्रिकल है, बाई एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल है, तो इसका एक्स कोऑर्डिनेट क्या होगा, जीरो होगा। क्योंकि एक्स कोऑर्डिनेट किस पे लाई करेगा, बाई पे लाई करेगा। इसको बाई मान लेते हैं और इसको आगे बढ़ा दीजिए, इसको एक्स मान लेते हैं और इसको बाई मान लेते हैं। तो वाई इसका सीजी कहीं यहीं पे लाई करेगा, तो इसका एक्स कोऑर्डिनेट सेंट्रॉ-, सेंट्रॉइड का क्या होगा, जीरो होगा। हमें सिर्फ क्या निकालना होगा, वाई कोऑर्डिनेट निकालना होगा, है ना। तो वाई कोऑर्डिनेट इसका निकालते हैं। वाई कोऑर्डिनेट निकालने के लिए क्या लिखेंगे, y bar equal to integration of small y bar into d A divided बटा इंटीग्रेशन ऑफ डी ए। हमें क्या करना पड़ेगा, एक स्मॉल एलिमेंट है जो कंसिडर करना पड़ेगा। एक स्मॉल एलिमेंट कंसिडर करते हैं। ये हमारा क्या है, एक स्मॉल स्ट्रिप है, स्मॉल स्ट्रिप है जिसका विथ क्या है, इसका विथ मान लेते हैं क्या है, dx है, और इसका हाइट है जो क्या है, y है। इसका हाइट क्या है, y है। तो इस स्मॉल स्ट्रिप का आप cg निकाल सकते हैं। इस स्मॉल स्ट्रिप का cg का y कोऑर्डिनेट जो होगा, जिसको स्मॉल बार बोले हैं, ये क्या हो जाएगा, y बाई टू, ये क्या हो जाएगा, y बाई टू, है कि नहीं, क्योंकि रेक्टेंगल है, y बाई टू। अब देखिए यहाँ पे आप वैल्यू पुट कर दीजिए, कितना, y बाई वाई बार हो गया वाई बाई टू, और डी ए क्या होगा, डी ए क्या हो जाएगा बताइए, डी ए होगा y into d x, y into d x, तो यहाँ पे पुट कर दीजिए y into d x integration of, अब देखिए नीचे डी ए को जब इंटीग्रेट करेंगे तो ये तो एरिया ए आ जाएगा, एरिया ए आ जाएगा, है ना। अब देखिए इस ए का जो वैल्यू है वो डिपेंड करेगा इंटीग्रेशन के लिमिट पे। किस पे डिपेंड करेगा, इंटीग्रेशन के लिमिट पे। यदि आप जीरो से ब-, जीरो से बी बाई टू तक इंटीग्रेट करते हैं, जीरो से बी बाई टू तक यदि इंटीग्रेट करते हैं, यानी फर्स्ट एलिमेंट कहाँ पे लिए होंगे आपने, स्ट्रिप यहाँ पे लिए होंगे, यहाँ पे कंसिडर किए होंगे, और लास्ट एलिमेंट कहाँ पे आएगा, यहाँ पे आएगा, है ना। फर्स्ट है जो मिडिल पे आएगा और लास्ट है जो यहाँ पे आएगा, क्योंकि जो हाफ के साथ हो रहा होगा वही रिमेनिंग हाफ के साथ हो रहा होगा, है ना। सो यहाँ पे एरिया इसको जब ऊपर सोल्व करेंगे तो क्या आएगा, y square by two into d x integration of zero से बी बाई टू, और नीचे एरिया देखिए क्या हो जाएगा, इस टोटल का हाफ यानी one by two, one by two into B by two, इसका ये हाफ, हाफ ट्रायंगल ले रहे हैं, है ना, क्योंकि बी बाई टू तक ही इंटीग्रेशन किए हैं, तो क्या हो जाएगा one by two into base B by two into height into height, half of the triangle का एरिया क्या होगा, यही होगा, one by two into base क्या हो गया, बी बाई टू हो गया इंटू हाइट, है ना, हाफ ऑफ द ट्रायंगल का। इसको जब सोल्व करेंगे तो यहाँ पर देखिए कुछ कैंसिल हो जा रहा है, ए हाफ से हाफ तो ये कट जाएगा, क्या बचेगा रिमेनिंग, रिमेनिंग आपका बचेगा, जो भी बचेगा इसको यहाँ पे लिख देते हैं। देखिए ऊपर बचेगा y square into d x integration of zero to B by two, और नीचे क्या बचेगा बी एच वाई टू, है ना। अब प्रॉब्लम ये है कि जिस वेरिएबल के रिस्पेक्ट में हमें इसको इंटीग्रेट करना है वो डी एक्स है, जबकि यहाँ पे फंक्शन क्या है आपका वाई का है, तो हमें वो वाई को एक्स में लिखना पड़ेगा, वाई को किसमें लिखना पड़ेगा, एक्स में लिखना पड़ेगा। उसके लिए ऐसा कीजिए, इसको आप ओ मान लीजिए, इसको आप ए मान लीजिए और इसको बी मान लीजिए। तो इक्वेशन ऑफ ओ बी आप लिख सकते हैं, इधर राइट में रफ मैं कर देता हूँ, यहाँ पर देखिए नाउ हम लोग क्या लिख सकते हैं, Equation of OB line, equation of line OB, OB का इक्वेशन क्या लिख सकते हैं, y is equal to m x plus c. General equation तो यही है m x plus c, but ध्यान रहे ओबी लाइन का जो स्लोप है वो क्या है, निगेटिव है। देखिए ये निगेटिव है, है ना, ओबी लाइन का स्लोप क्या है, निगेटिव है, क्योंकि एंटी क्लॉकवाइज में देखिए क्या है, ये क्या है, निगेटिव है, है ना। तो निगेटिव है तो क्या हो जाएगा, माइनस, है ना, और स्लोप को tan थीटा भी लिख सकते हैं, तो tan थीटा का क्या होगा, हाइट अपॉन बेस, तो h upon h upon b by two into x और प्लस ये क्या होता है, कांस्टेंट, है ना। कांस्टेंट मतलब क्या है, इंटरसेप्शन, जहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहा है, तो इंटरसेक्ट कहाँ पे कर रहा है, एच पे कर रहा है इंटरसेक्ट, इसको कितना दूरी पे, एच पे इंटरसेक्ट कर रहा है, तो एच लिख दिए। इसको जब सोल्व करेंगे तो कितना आएगा, minus two h by b into x plus h. ये आपका क्या आ गया, वाई आ गया। बट हमें किसकी ज़रूरत है, वाई स्क्वायर की ज़रूरत है, तो यहीं पे क्या कर देंगे, दोनों तरफ स्क्वायर कर दीजिए। जब दोनों तरफ स्क्वायर कर देंगे तो वाई स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा बताइए, minus two h by b into x plus h का होल स्क्वायर। इसको जब आप सोल्व करेंगे तो देखिए ए माइनस बी का होल स्क्वायर हो गया, तो four h square by b square into x square minus two a b, तो क्या होगा, four into h square by b into x और प्लस बी स्क्वायर कितना, एच स्क्वायर। ये आपका हो गया वाई स्क्वायर का वैल्यू। अब वाई स्क्वायर का वैल्यू यहाँ पे पुट कर दीजिए, वाई स्क्वायर का वैल्यू अब यहाँ पे पुट कर दीजिए। इसको मैं इस तरह से घेर देता हूँ। तो यहाँ पे वाई स्क्वायर का जब वैल्यू जब पुट करेंगे तो वाई बराबर क्या हो जाएगा, four h square upon b square into x square minus four h square divided बटा b into x plus h square plus x x square, है ना, इंटू डी एक्स। इसको इंटीग्रेट करना कहाँ तक, जीरो से बी बाई टू तक, और इसके नीचे कितना है, बी एच बाई two, B H by two. अब देखिए जब ऊपर आप इंटीग्रेट करेंगे, जब ऊपर इंटीग्रेट करेंगे तो क्या आ जाएगा, यहाँ तो एक्स स्क्वायर है तो इसका क्या हो जाएगा integration x cube by three हो जाएगा, यानी four h square divided by v square into x cube by three minus four h square divided बटा वी, ये सब तो कांस्टेंट है ना, इंटू एक्स का integration x square by two plus h square into x. इसका लिमिट कहाँ से कहाँ तक जाएगा, जीरो से बी बाई टू तक, और इसके नीचे कितना है बी एच बाई टू। जब इसको सोल्व करेंगे तो आएगा, अब तो कुछ नहीं करना, बी बाई टू पुट करना है एक्स के बाद, एक्स के जगह पे, इसको सोल्व करेंगे तो वाई बार आएगा h by three, h by three, यानी समवेयर यहाँ पे लाई करेगा, ठीक है। यानी अगर सी जी देखा जाए तो क्या होगा, एक्स बार वाई बार होगा, और एक्स बार तो क्या होगा, क्योंकि ये बाई एक्सिस के सिमेट्रिकल है तो एक्स बार क्या होगा, जीरो होगा, एक्स बार जीरो हो गया, और वाई बार क्या होगा, अभी निकाले हैं एच बाई थ्री हो गया। इसीलिए हम लोग याद रखते हैं ये कहाँ से है, फ्रॉम बेस, फ्रॉम बेस, इसीलिए बोलते हैं कि ट्रायंगल का जो सीजी होता है वो बेस से एच बाई थ्री डिस्टेंस पे होता है, बट कभी-कभी एग्जाम में आपको कैसे होता है ये निकालने के लिए क्वेश्चन आता है। Now move to the next one, next one. अब देखिए ये सब जो फिगर करने जा रहे हैं जिसका अब हम centroid निकालेंगे वो जनरली स्टील स्ट्रक्चर में कंप्रेशन मेंबर में यूज होगा, है ना। जैसे यहाँ पे क्या है, अनइक्वल I section है, अनइक्वल I section है, तो इसका क्या निकालना है, इसका centroid निकालना है। तो सबसे पहली बात कि इसका डायमेंशन लिख लेते हैं, जो डायमेंशन दिया हुआ ये क्या है, un-equal angle section है, ठीक है। तो इसका डायमेंशन कुछ दिया हुआ है, ये ट्वेंटी एम एम है, ये आपका ट्वेंटी एम एम है, ये भी ट्वेंटी एम एम है, ये भी कितना दिया हुआ है, ट्वेंटी एम एम है। उसके बाद ये जो दिया हुआ है आपका थ्रू आउट लार्जेस्ट लेग, ये दिया हुआ है two hundred M M, two hundred M M दिया हुआ है, टू हंड्रेड एम एम दिया हुआ है। हमें निकालना है इसका सी जी, और ये जो वैल्यू है ये वन ट्वेंटी है, वन ट्वेंटी एम एम। हमें क्या निकालना है, इसका सी जी निकालना है, centroid निकालना है। तो देखिए यही हमारा क्वेश्चन है। अब इसको कैसे अप्रोच करेंगे, सबसे पहली बात कि आपको रेफरेंस लाइन चूज करना होगा, है ना। रेफरेंस लाइन चूज करना होगा क्योंकि किस लाइन के रिस्पेक्ट में आप निकालना चाहते हैं, है ना। तो रेफरेंस लाइन इस क्वेश्चन में दिया हुआ है कि आप इसको ए मानिए, इसको बी मानिए और इसको सी मानिए। यानी हमें, हम जो भी centroid निकालेंगे वो ए बी के रिस्पेक्ट में और ए सी के रिस्पेक्ट में निकालेंगे। तो इस ए बी को क्या मान लेते हैं, एक्स एक्सिस मान लेते हैं, और ए सी को क्या मान लेते हैं, वाई एक्सिस मान लेते हैं। ए सी को वाई एक्सिस मान लिए और ए बी को क्या मान लिए, एक्स एक्सिस मान लिए। यानी जो भी हम centroid निकालेंगे वो इसी एक्सिस के रिस्पेक्ट में आंसर होगा हमारा, है कि नहीं। अब देखिए, अब हमें क्या करना है, इसको दो फिगर में इसको डिवाइड कीजिए, दो फिगर में डिवाइड कीजिए। चूंकि दो फिगर में डिवाइड कर देंगे तो एक तरह से क्या हो जाएगा, एक रेक्टेंगल हो जाएगा, एक तरह से क्या हो जाएगा, रेक्टेंगल हो जाएगा। तो देखिए मैं इसको दो फिगर में डिवाइड कर रहा हूँ with the help of highlighter. एक फिगर आपका ए रे-, ए वाला रेक्टेंगल रहा, ए जो येलो कलर है ओ, एक रेक्टेंगल आपका येलो वाला हो गया, और दूसरा रेक्टेंगल आपका हो गया, इसका कलर चेंज करता हूँ, ये हो गया आपका दूसरा रेक्टेंगल, सेकंड रेक्टेंगल आपका ये हो गया, ये आपका सेकंड रेक्टेंगल हो गया, ठीक है। तो ऐसा करते हैं, अब इसको आप कुछ नाम दे दीजिए, इसको वन बोलते हैं और इसको टू बोलते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करना होगा, हमें निकालना होगा एरिया दोनों रेक्टेंगल का। तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल वन लिखते हैं, for rectangle one, for rectangle one, rectangle one, है ना। तो इसका एरिया निकालिए, इसको ए वन बोल देते हैं। तो ए वन क्या होगा बताइए, देखिए टोटल इसका लेंथ कितना होगा, वन ट्वेंटी में से ये हमें ट्वेंटी माइनस करना पड़ेगा, इतना क्या करना पड़ेगा, इतना माइनस करना पड़ेगा। तो कितना हो गया, वन ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी, ये लेंथ हो गया, इंटू विथ कितना है ट्वेंटी। जब इसको सोल्व करेंगे तो कितना होगा, हंड्रेड इंटू ट्वेंटी यानी टू हंड्रेड, है ना, हंड्रेड इंटू ट्वेंटी यानी टू इंटू टेन के पावर थ्री हो जाएगा।
इतना एम एम स्क्वायर आएगा, ठीक है। ए वन निकाल लिए। अब इसका एक्स कोऑर्डिनेट निकालिए, एक्स वन, एक्स वन क्या है ध्यान से सुनिए, एक्स वन है इस रेक्टेंगल वन का, रेक्टेंगल वन का सीजी, रेक्टेंगल वन का सीजी एक्स वन है, है ना। इसका मतलब क्या हुआ कि बाई एक्सिस से दूरी, तो रेक्टेंगल वन का तो सीजी कहीं यहाँ पे लाई करेगा, ये बीच में लाई करेगा, है ना, येलो पार्ट का बीच में लाई करेगा, बट यहाँ से दूरी कितना होगा, यहाँ से कितना दूरी होगा, तो देखिए ए ट्वेंटी और प्लस इसका हाफ, देखिए मैं लिख रहा हूँ ट्वेंटी प्लस इसका हाफ, इसका क्या करना पड़ेगा, हाफ करना पड़ेगा, यानी वन ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी, तो ये वाला पार्ट निकल गया, ये पार्ट निकल गया, यही है ना, वन ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी, है ना। और इसको क्या कर दीजिए, हाफ कर दीजिए, तो इसका इंडिविजुअल निकल गया। बट हमें कहाँ से चाहिए, रेफरेंस एक्सिस से, तो ट्वेंटी प्लस ये हो गया। इसको जो आप सोल्व करेंगे तो कितना आ रहा है, ये आ रहा है आपको सेवेंटी, क्योंकि ये, ये फिफ्टी आएगा, ये ट्वेंटी आएगा, तो टोटल कितना आएगा, सेवेंटी एम एम। नाउ अब हमें वाई वन निकालना पड़ेगा। वाई वन क्या होगा, रेफरेंस, रेफरेंस एक्सिस से रेक्टेंगल वन का सीजी, है ना। तो रेफरेंस एक्सिस आपका क्या है, एक्स है, है ना, ये रहा, मतलब ए बी से हमें इसका दूरी, तो ए बी से इसका दूरी क्या होगा, ये हाफ हो जाएगा, यही ना है, ए हाफ, तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी बाई टू, कितना टेन एम एम। इतना क्लियर है। अब रेक्टेंगल टू की बात करते हैं। फॉर रेक्टेंगल टू, रेक्टेंगल टू, तो सबसे पहले एरिया निकालिए। एरिया क्या हो जाएगा, ए टू, ए टू क्या करेंगे बताइए, टू हंड्रेड इंटू ट्वेंटी, ये तो बहुत सिंपल है, टू हंड्रेड इंटू ट्वेंटी यानी आ जाएगा four into ten to the power three M M square, ठीक है। उस तरह से एक्स वन बताइए क्या होगा, एक्स वन मतलब वाई से दूरी, तो ये क्या होगा, एक्स वन वाई से दूरी यही हाफ होगा, है ना, यही तो है, मतलब ट्वेंटी बाई टू, कितना ट्वेंटी बाई टू, क्योंकि ये ट्वेंटी था, ये कितना था ट्वेंटी था, तो ट्वेंटी बाई टू कितना हो गया टेन एम एम। बाई वन बताइए, बाई वन है ना, बाई वन क्या हो जाएगा, बाई वन क्या होगा, देखिए बाई वन मतलब रेक्टेंगल टू का, रेक्टेंगल टू का सीजी का एक्स कोऑर्डिनेट, सीजी का एक्स कोऑर्डिनेट है ना, तो एक्स से दूरी बताइए, ये तो टोटल कितना है लेंथ इसका टू हंड्रेड, और इसका हाफ, इसका हाफ यानी ए वाला दूरी हमें चाहिए, ए वाला चाहिए, तो कितना हो जाएगा by one, two hundred divided by two कितना हंड्रेड एम एम।
हंड्रेड एम एम। अब देखिए ए वन पता है, एक्स वन पता है, वाई वन पता है, ए टू पता है, एक्स टू पता है, सॉरी एक मिस्टेक हुआ यहाँ पे, देखिए क्या मिस्टेक किए हैं। ये क्या होगा, ए आपका एक्स टू होगा ना, एक्स टू होगा और ये क्या होगा, बाई टू होगा, है ना, एक बाई टू होगा, ठीक है। अब देखिए हम क्या करेंगे इसका, अब ओवरऑल जो un-equal angle है उसका हमें क्या निकालना है, उसका हमें सी जी निकालना है। सो एक्स बार बराबर फार्मूला लिखिए, एक्स बार बराबर क्या होता था, A one into X one plus A two into X two divided बटा ए वन प्लस ए टू। सबका वैल्यू पुट कर दीजिए। ए वन कितना है, ए वन आपका है two into ten to power three into X one कितना है, एक्स वन आपका सेवेंटी है, सेवेंटी है, प्लस ए टू कितना है, ए टू है आपका four into ten to power three into X two, X two कितना है बताइए, टेन, टेन डिवाइडेड बटा area two into ten to power three और plus four into ten to power three. तो कितना हो गया है, इसको जब आप सोल्व करेंगे तो सोल्व करने के बाद ये आ रहा है थर्टी एम एम, तीस एम एम आ रहा है, है ना। उस तरह से बाई बार निकाल सकते हैं, बाई बार निकाल सकते हैं, क्या होता होगा, A one into Y one plus A two into Y two, A two into Y two divided बटा A one plus A two. सबका वैल्यू पुट कर दीजिए। ए वन कितना है, two into ten to power three into Y one, Y one देखिए कितना है, टेन है, तो टेन प्लस ए टू कितना है, four into ten to power three into Y two, Y two क्या है, वाई टू आपका है हंड्रेड डिवाइडेड बटा A one plus A two, मतलब two into ten to power three और plus four into ten to power three. इसको जो आप सोल्व करेंगे तो ये आ रहा है सेवेंटी एम एम, सेवेंटी एम एम। अब ध्यान से देखिए तो ये कर क्या रहे हैं, हम ले रहे हैं एरिया का मोमेंट, ये जो भी कर रहे हैं A one X one A two X two, ये सब क्या कर रहे हैं, एरिया का मोमेंट। क्योंकि फोर्स का मोमेंट क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्टेंस। फोर्स का मोमेंट जब निकालते हैं तो फोर्स इंटू डिस्टेंस करते हैं। यहाँ पे क्या कर रहे हैं, एरिया इंटू डिस्टेंस कर रहे हैं, है ना। इसका मतलब क्या है, ये एरिया का फर्स्ट मोमेंट है। सो एरिया ऑब्जेक्टिव के लिए याद भी रखना है कि एरिया का फर्स्ट मोमेंट क्या देता है आपको, सेंटर ऑफ ग्रेविटी देता है या centroid देता है। जबकि नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे कि एरिया का जो सेकंड मोमेंट होता है, है ना, मतलब ए इंटू वाई स्क्वायर या ए इंटू एक्स स्क्वायर, वो क्या देता है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया देता है, ठीक है। तो एरिया का फर्स्ट मोमेंट जब करते हैं तो सी जी देता है, सेकेंड मोमेंट करते हैं तो आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया देता है, और थर्ड मोमेंट करते हैं तो सेक्शन मॉडुलस देता है, उसको भी डिस्कस कर दूंगा नेक्स्ट क्लास में, है ना, नेक्स्ट टू नेक्स्ट में। तो ये तो रहा आपका un-equal angle section का सीजी। अब इसको आप चाहें तो दर्शा सकते हैं, ये कहाँ पे आएगा बताइए तो, थोड़ा गेस कीजिए। एक्स कोऑर्डिनेट आया है थर्टी एम एम, मतलब एक्स मतलब बाई से दूरी, तो यहाँ से थर्टी एम एम मतलब एक्स यही था हमारा बाई, बाई एक्सिस ए है, यानी यहाँ से थर्टी एम एम कहीं इधर होगा, और यहाँ से सेवेंटी एम एम, बाई कोऑर्डिनेट मतलब एक्स से दूरी, तो यहाँ से सेवेंटी एम एम, सेवेंटी एम एम यानी समवेयर यहाँ पे लाई करेगा सी जी, है ना, यहाँ पे लाई करेगा, ठीक है। इसका कोऑर्डिनेट कितना आ गया, थर्टी एंड सेवेंटी, ये आपका फाइनल आंसर हुआ। सो, मैं आशा करता हूँ कि समझ में आया होगा अच्छे से। Now move to the next one. Next है आपका channel section. नेक्स्ट क्या है आपका channel section है, इसका आपको सीजी निकालना है। तो क्या करेंगे, सबसे पहले इसका डायमेंशन लिख लीजिए जो दिया हुआ है। ये आपका टेन एम एम है, ये भी टेन एम एम है, ये आपका है, ये भी ये फिफ्टी एम एम है, ये है फिफ्टी एम एम, और ये आपका हंड्रेड एम एम है, ये हंड्रेड एम एम है, यहाँ से लेके यहाँ तक आपका हंड्रेड एम एम है, ठीक है। इसमें रेफरेंस एक्सिस दिया हुआ है आपका, ये बी है, ये ए है और ये सी है, है ना। अगर नहीं दिया हो तो अपना मन से मानिए किसी को भी रेफरेंस एक्सिस और उसके रिस्पेक्ट में क्या निकाल दीजिए, सीजी निकाल दीजिए, ठीक है। इसका वैल्यू है वो भी आपका ट्वेंटी ही है। ये जो विथ है वेब सेक्शन का, इसका भी कितना है, ये भी सॉरी ये टेन एम एम है, ये टेन एम एम है। हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है इसका सीजी। तो ऐसा करते हैं, इसको एक्स एक्सिस मान लेते हैं और ये जो एसी है इसको वाई एक्सिस मान लेते हैं, इसको वाई एक्सिस मान लेते हैं, है ना। अब देखिए हम क्या करेंगे, इसको डिफरेंट रेक्टेंगल में इसको डिवाइड करना पड़ेगा। तो सबसे पहले क्या कीजिए, यहाँ से इसको डिवाइड कर दीजिए, यहाँ से डिवाइड कर दीजिए, इसको रेक्टेंगल वन बोल देते हैं, इसको टू बोल देते हैं और इसको थ्री बोल देते हैं, है ना। अब रेक्टेंगल वन, रेक्टेंगल टू, रेक्टेंगल थ्री के लिए क्या करेंगे, एरिया निकालेंगे। सो फॉर रेक्टेंगल वन, For rectangle one, rectangle one के लिए एरिया क्या होगा बताइए, ए वन, तो ए वन क्या हो जाएगा, ध्यान से देखिए ये फिफ्टी है, ये टोटल कितना था, फिफ्टी था, यहाँ से यहाँ तक फिफ्टी था, है ना। फिफ्टी में से ये टेन है जो माइनस हो गया, ये कितना है, ये भी आपका टेन ही है, है ना, ये भी आपका कितना था, टेन है, ये दिया हुआ तो है टेन, तो कितना हो जाएगा फिफ्टी माइनस टेन, इसका लेंथ निकल गया रेक्टेंगल वन का, है ना, फिफ्टी माइनस टेन ये रहा इतना, इंटू विथ कितना है टेन, तो ये आ गया four hundred, four hundred M M square, ठीक है। अब देखिए एक्स वन क्या होगा, एक्स वन, एक्स वन क्या होता है, वाई से डिस्टेंस होता है। सो वाई से डिस्टेंस, वाई कोऑर्डिनेट तो आपका ए रहा, यहाँ से कितना डिस्टेंस पे लाई करेगा बताइए, इसका तो मिडिल पे लाई करेगा, और ए डिस्टेंस कितना है, ए डिस्टेंस आपका टेन है और प्लस इसका हाफ, ए वाला half, A distance, A distance कितना होगा देखिए मैं लिख रहा हूँ, टेन प्लस इसका, इसका हाफ, इसका हाफ है ना, तो कितना हाफ होगा बताइए, fifty minus ten by two, fifty overall था, माइनस टेन ए वाला कर दिए बाई टू, है ना, तो यहाँ कहाँ से निकल गया, यहाँ से निकल गया रेफरेंस एक्सिस से, तो ten plus fifty minus ten by two, ये कितना हो जाएगा, इसको जब आप सोल्व करेंगे तो आ जाएगा थर्टी एम एम, ये आ जाएगा थर्टी एम एम। अब देखिए बाई वन निकालेंगे क्या, बाई वन नहीं निकालेंगे, by one by two by three नहीं निकालेंगे। क्यों नहीं निकालेंगे, क्योंकि ये जो सेक्शन है वो क्या है, सिमेट्रिकल है, ये क्या है, सिमेट्रिकल है, है ना, ये आपका क्या है, सिमेट्रिकल है, ठीक है। तो ऐसा करते हैं, ये क्या है, सिमेट्रिकल है, तो इस सिमेट्री का हम लोग क्या करेंगे, फायदा उठाएंगे, है ना। ये जो सिमेट्रिक, सिमेट्रिकल है तो हम क्या करेंगे, इसका फायदा उठाएंगे। हम ये मान के चलते हैं कि हमारा जो एक्स एक्सिस है वो कहाँ से, इसके सेंटर से पास कर रहा है, इसका सेंटर से क्या कर रहा है, पास कर रहा है एक्स एक्सिस, ठीक है। और वाई एक्सिस आपका ये रहा ए सी, वाई एक्सिस क्या है, ए सी, है ना, वाई एक्सिस क्या हो गया, ए सी हो गया, ठीक है। और एक्स एक्सिस क्या हो गया, इसका सेंटर से पास कर रहा है, तो एक्स एक्सिस के अबाउट क्या है, सिमेट्रिकल है। ये फिगर है जो एक्स एक्सिस के अबाउट क्या है, सिमेट्रिकल है, यानी बाई कोऑर्डिनेट है जो इसके क्या होगा, हाफ पे लाई करेगा, इसका बाई कोऑर्डिनेट क्या होगा, हाफ पे लाई करेगा। यानी सीधा हम बाई बार ओवरऑल फिगर का निकालना चाहें तो क्या कर देंगे, हंड्रेड डिवाइडेड बटा टू, है ना। अब देखिए फॉर रेक्टेंगल टू, वो मैं लास्ट में लिख दूंगा। अब फॉर रेक्टेंगल टू निकालिए पहले, फॉर फॉर रेक्टेंगल टू, तो फॉर रेक्टेंगल टू जब देखेंगे तो आपका एरिया तो सेम हो जाएगा, तो कि ये दोनों क्या है, सेम है, है ना, तो एरिया तो सेम हो जाएगा। फिफ्टी माइनस टेन इंटू टेन कितना हो गया, four hundred M M square. X one X two क्या हो जाएगा, एक्स टू देखिए, एक्स टू ध्यान से समझना है। एक्स टू देखिए, एक्स टू क्या करेंगे, ए है, है ना, तो एक्स टू तो यहाँ से बाई से दूरी होगा, तो कितना हो जाएगा, ये टेन और प्लस सेम ही हो जाएगा, ten plus fifty minus ten by two. इसको जब सोल्व करेंगे तो ये आ रहा है थर्टी एम एम, है ना। अब देखिए for rectangle three, for rectangle three, अगर आप सिमेट्री का यूज नहीं करना चाहते हैं बाई कोऑर्डिनेट निकालने के लिए, तो यहाँ से भी हम निकालेंगे ना तो आंसर आपका मिडिल में ही आएगा, है ना, मिडिल में आएगा, क्योंकि क्या है, एक्स एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल है, एक्स एक्सिस के अबाउट क्या है, सिमेट्रिकल है, है कि नहीं। तो अब देखिए, सो फॉर रेक्टेंगल थ्री अगर निकालें एरिया तो क्या होगा, ए थ्री, रेक्टेंगल थ्री तो यही है, hundred into ten, hundred into ten, ये कितना हो गया, one thousand M M square. X three निकालिए, एक्स थ्री क्या होगा, बाई से दूरी, तो बाई तो यहीं से क्रॉस किया, ए रहा एक्स थ्री, है ना, टेन बाई टू हो जाएगा, कितना हो जाएगा, फाइव एम, है कि नहीं। अब क्या कीजिए, अब हम लोग क्या करेंगे, फार्मूला लगा दीजिए सीधा, है ना, फार्मूला है जो इसको लगाइए। तो क्या करेंगे, ए एसी के अबाउट सारा मोमेंट, सारा एरिया का क्या लेंगे, मोमेंट लेंगे, है ना, एसी के बाद मोमेंट लेंगे, यानी डायरेक्ट हम फार्मूला लिख सकते हैं, एक्स बार बराबर क्या होगा, A one into X one plus A two into X two plus A three into X three divided बटा A one plus A two plus A three. सबका वैल्यू पुट कर दीजिए। ए वन कितना आया है, ए वन आया फोर हंड्रेड इंटू एक्स वन कितना आया थर्टी प्लस ए टू कितना आया है, ए टू भी फोर हंड्रेड आया है, इंटू एक्स टू कितना आया थर्टी प्लस ए थ्री कितना है थाउजेंड इंटू एक्स थ्री कितना है फाइव, सारा वैल्यू पुट कीजिए, डिवाइडेड बटा four hundred plus four hundred plus thousand. इसको जब आप सोल्व करेंगे तो सोल्व करने के बाद ये आ रहा है, सोल्व करने के बाद आ रहा है आपका sixteen point one one, sixteen point one one M M. ये आपका क्या होगा, एक्स कोऑर्डिनेट हो गया। और वाई कोऑर्डिनेट क्या होगा, वाई कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, हंड्रेड डिवाइडेड बाई टू, है ना, इसके मिडिल पे लाई करेगा। ये टोटल हंड्रेड था ना, तो हंड्रेड डिवाइड बाई टू मतलब कितना, फिफ्टी एम एम। कितना हो गया, फिफ्टी एम एम हो गया, ठीक है। और ये कितना हो गया, सिक्सटीन पॉइंट वन वन, इसका मतलब समवेयर है जो यहाँ पे लाई करेगा, यहाँ पे लाई करेगा, चूंकि ये टेन है ना, तो सिक्सटीन है जो कहीं यहाँ पे लाई करेगा, यही आपका क्या हो जाएगा, सी जी हो जाएगा इस पॉइंट पे, है ना। तो ये तो हो गया आपका channel section का। Now move to the next one. Next आपका क्या है, I section. जो भी हमारे यूज का है स्टील स्ट्रक्चर में उसी को हम यहाँ पे सोल्व करेंगे, है ना। So I section, I section में भी कौन सा है, अनइक्वल फ्लेंज वाला है, ठीक है, चूंकि इक्वल वाला तो इजी हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर भी जो आपका वाई एक्सिस है वो सिमेट्रिकल होगा, है ना। वाई एक्सिस, ये जो फिगर है वाई एक्सिस के बाद क्या है, सिमेट्रिकल है, तो यहाँ पे एक्स कोऑर्डिनेट क्या करेंगे, नहीं निकालेंगे, सिर्फ वाई कोऑर्डिनेट निकालेंगे, है ना। इसका डायमेंशन लिख लीजिए, डायमेंशन दिया हुआ है हंड्रेड, ये हंड्रेड दिया हुआ है, उसके बाद नीचे वाला दिया हुआ है आपका ये टू हंड्रेड, ये टू हंड्रेड दिया हुआ है। और ये जो आपका फ्लेंज का जो थिकनेस है वह है ट्वेंटी एम एम, ये ट्वेंटी एम एम है, और ये है जो फोर्टी एम एम है, ये फोर्टी एम एम है, ये वाला लोअर फ्लेंज का थिकनेस, और ये ट्वेंटी एम एम है। उसके बाद आपका ओवरऑल जो आपका हाइट है, ओवरऑल जो हाइट है यहाँ से यहाँ तक, ये दिया हुआ है three hundred M M, three hundred M M यहाँ से यहाँ तक। और देखिए ये ट्वेंटी दिया हुआ है, ये कितना दिया हुआ है, ये ट्वेंटी दिया हुआ है, ठीक है। अब देखिए हमें क्या निकालना है, इसका centroid निकालना है। तो centroid निकालना है तो सबसे पहले क्या करेंगे, नंबर ऑफ रेक्टेंगल में इसको कन्वर्ट करेंगे, है ना। सबसे पहली बात कि आपका ये जो फिगर है इसका ए बी एंड समवेयर यहाँ पे क्या है, सी है, यहाँ पे सी है, तो इसी को क्या लेना पड़ेगा, रेफरेंस एक्सिस लेना पड़ेगा, है ना, इसको रेफरेंस एक्सिस लेना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए ये क्या है, इसका सिमेट्रिकल है, सिमेट्री है जो यहाँ से क्रॉस करेगा, इसका एक्सिस ऑफ सिमेट्री ये रहा, इसको क्या लिख दें, एक्सिस ऑफ सिमेट्री, है ना, ये आपका एक्सिस ऑफ सिमेट्री हो गया। अब हम इसको तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं, तीन रेक्टेंगल पार्ट में। इसको वन बोल रहे हैं रेक्टेंगल वन, इसको रेक्टेंगल टू बोल दीजिए, और ये जो पार्ट बच गया ऊपर वाला इसको रेक्टेंगल थ्री बोल दीजिए, है ना। तो सबसे पहले रेक्टेंगल वन की बात करते हैं। फॉर रेक्टेंगल वन, रेक्टेंगल वन की बात करते हैं तो ए वन निकाल सकते हैं। ए वन क्या हो जाएगा बताइए, टू हंड्रेड इंटू फोर्टी, तो बहुत सिंपल है, इंटू फोर्टी यानी eight into ten to power three M M square. X one निकाल सकते हैं, एक्स वन निकालने की जरूरत है नहीं क्योंकि बाई के बाद सिमेट्रिकल है तो एक्स कोऑर्डिनेट है जो समवेयर बीच में लाई करेगा, समवेयर कहाँ पे लाई करेगा, बीच में लाई करेगा, तो सीधा हम बाई वन निकालेंगे, बाई वन निकालेंगे। अब देखिए बाई वन क्या होता है, एक्स से दूरी होता है, बाई वन क्या होगा, एक्स से दूरी होता है, है ना, यानी ए बी से कितना डिस्टेंस पे लाई करेगा, ए बी से कितना डिस्टेंस पे लाई करेगा, इसको एक्स मान लीजिए, ए बी से कितना डिस्टेंस पे लाई करेगा, तो ए बी से आपका कहाँ पे लाई करेगा, बाई वन होता है, बाई होता है जो एक्स कोऑर्डिनेट होता है, इसका मतलब ये मिडिल पे लाई करेगा, यानी फोर्टी बाई टू पे लाई करेगा, है ना। तो क्या लिखें, डायरेक्ट लिख दें y one, forty by two कितना हो गया, ट्वेंटी एम एम हो गया। तो ए वन हो गया, वाई वन हो गया। उस तरह से फॉर रेक्टेंगल टू लिखिए, फॉर रेक्टेंगल टू आपका ए टू कितना हो जाएगा, देखिए ए टू इस रेक्टेंगल का एरिया ए वाला का इसका, इसका एरिया क्या होगा, थ्री हंड्रेड में से सबसे पहले आप फोर्टी ए माइनस कीजिए और ट्वेंटी ए माइनस कीजिए तो इसका लेंथ आ जाएगा थ्री हंड्रेड माइनस फोर्टी नीचे से और ट्वेंटी ऊपर से, ये लेंथ आ गया, और इंटू इसका थिकनेस कितना है ट्वेंटी। इसको जब आप सोल्व करेंगे तो सोल्व करने के बाद ये आ रहा है four point eight into four point eight into ten के power three M M square, M M square. By two निकाल सकते हैं, बाई टू देखिए बाई टू कैसे निकलेगा, समवेयर यहाँ पे लाई करेगा बाई टू, तो एक से दूरी, एक से दूरी कितना फोर्टी, देखिए ये तो आपका फोर्टी हो गया। बाई टू क्या है, इंडिविजुअल मतलब रेक्टेंगल टू का सीजी का एक से दूरी है ना, तो देखिए फोर्टी प्लस फोर्टी प्लस ये क्या करना पड़ेगा, इसका हाफ, इसका हाफ है ना, तो इसका हाफ क्या करेंगे, अभी तो निकाले थे, टोटल लेंथ पहले निकालिए three hundred minus forty minus twenty, ये इसका लेंथ निकल गया। और इसको दो से डिवाइड कर दीजिए, दो से डिवाइड कर दीजिए तो ये आएगा वन सिक्सटी, ये आएगा वन सिक्सटी एम एम है ना, वन सिक्सटी एम एम। बहुत सिंपल है, ए डिस्टेंस, ए डिस्टेंस प्लस फोर्टी, इसका हाफ तो रेक्टेंगल टू का हाफ तो इतना ही हुआ है ना, अब प्लस फोर्टी, फोर्टी ये जोड़ दिए तो वन सिक्सटी एम एम आ गया। अब देखिए फॉर रेक्टेंगल थ्री निकालिए, for rectangle third, for rectangle third, rectangle third की जब बात करते हैं तो रेक्टेंगल थर्ड क्या रहा, टॉप वाला, तो कितना होगा एरिया, ए थ्री निकालेंगे तो हंड्रेड इंटू कितना ट्वेंटी, ट्वेंटी, तो क्या होगा two into ten to power three M M square. उस तरह से वाई थ्री निकालिए। अब देखिए वाई थ्री कैसे निकालेंगे, ध्यान से सुनिए इसको। वाई थ्री मतलब इसका सी जी, इंडिविजुअल सी जी ए रहा है ना, ए दूरी हमको चाहिए ए वाला, ध्यान से देखिए यहाँ से ए वाला, तो ऐसा करते हैं ओवरऑल कितना था थ्री हंड्रेड, इसमें से हाफ ही माइनस कर दीजिए, मतलब ट्वेंटी बाई टू माइनस कर दीजिए, तो ऐसा ही करता हूँ three hundred minus twenty by two, तो कितना आ जाएगा टू नाइन्टी एम एम। अब तो बहुत सिंपल है। अब आप क्या कीजिए, वाई बार निकाल लीजिए। वाई बार अब निकालें तो वाई बराबर क्या होगा, A one by one plus A two by two plus A three by three divided बटा A one plus A two plus A three, है ना। इसका मतलब हुआ कि ए बी के रिस्पेक्ट में हम क्या ले रहे हैं, मोमेंट ले रहे हैं। जितना भी रेक्टेंगल है वो सब का एरिया का मोमेंट ले रहे हैं, किसके रिस्पेक्ट में, ए बी के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, तभी तो कर रहे हैं A one into X by one plus A two into by two plus A three into by three, है ना। अब देखिए सारा वैल्यू पुट कर दीजिए, तो आपका ए वन कितना है, ए वन है eight into ten to power three, eight into ten to power three into by one कितना है twenty plus A two, A two कितना है four point eight into ten to power three into by two, by two कितना है one sixty plus by three, A three into by three, two into ten power three, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पास में, into two ninety into two ninety divided बटा एट इंटू टेन के power three plus four point eight into ten के power three plus two into ten के पावर थ्री। इसको जब आप सोल्व करेंगे तो सोल्व करने के बाद आ रहा है एक सौ एक point eight nine, one zero one point eight nine M M, M M, ठीक है। ये तो बाई कोऑर्डिनेट हो गया। एक्स कोऑर्डिनेट क्या होगा, इसका मिडिल पे लाई करेगा एक्स कोऑर्डिनेट, क्योंकि वाई एक्सिस के बाद सिमेट्रिकल है तो मिडिल पे लाई करेगा, है ना। इसका क्या है, सिमेट्रिकल है तो मिडिल पे लाई करेगा, तो मिडिल पे लाई करेगा तो कितना हो गया three hundred by two, three hundred by two, क्योंकि ओवरऑल कितना है थ्री हंड्रेड है, तो ये कितना आ जाएगा one fifty, one fifty M M, है ना, वन फिफ्टी एम एम। यानी समवेयर है जो कहाँ पे लाई करेगा, समवेयर है जो आपका, एक मिनट यहाँ पे एक मिस्टेक है, यहाँ पे देखिए जो आपका एक्स बार होगा, एक्स बार होगा वो आपका क्या होगा, क्योंकि बाई रेफरेंस फेस लिया है, वो बाई है जो एसी को रेफरेंस फेस लिया है, एसी को रेफरेंस फेस लिया है, तो यहाँ से दूरी होगा, है ना, यहाँ से दूरी होगा, तो यहाँ से दूरी कितना हो जाएगा, टोटल कितना है 200 है, तो 200 का क्या हो जाएगा, हाफ हो जाएगा, यहाँ से डिस्टेंस होगा, क्योंकि रेफरेंस लाइन आपका ए है, है ना, यहाँ से हाफ हो जाएगा, तो आपको एक्स बार क्या हो जाएगा, एक्स बार हो जाएगा आपका 200 बाई टू, कितना 100 एम एम, है ना। एक्स कोऑर्डिनेट क्या होता है, बाई से डिस्टेंस होता है, तो बाई आपका ये रहा, तो ये तो हुआ आपका X bar and Y bar. Y bar हो गया 101.89 एंड एक्स बार हो गया कितना 100, 100 एंड 101.89। तो ये तो था आपका सेंट्रॉइड के बारे में। अब एक क्वेश्चन आपको खुद से करना है, ये आपका एच डब्ल्यू है, इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है। ये क्वेश्चन क्या है मैं बता देता हूँ। ये आपका क्या है, सेमी सर्किल है, सेमी सर्किल है और इसका जो रेडियस है वो 25 एम एम है। इसका जो रेडियस है ए वाला वैल्यू ये आपका 25 एम एम है, 25 एम एम है। ये जो ट्रायंगल है ए है 25, ए भी है 25, ए भी 25 और आपका ए है 50 एम एम, 50 एम एम, ए डिस्टेंस है आपका 100 एम एम, ये है 100 एम एम और ये है 50 एम एम, ये डिस्टेंस है आपका 50 एम एम, है ना। ऑब्वियस सी बात है, यहाँ से अगर डिस्टेंस लेंगे तो कितना होगा, 125 होगा। आपको क्या करना है, इसको फिगर 1 मान लेना है, इसको 2 मान लेना है और इसको 3 मान लेना है, ठीक है। अब एक चीज़ इसमें क्लियर कर दूं, किसके रिस्पेक्ट में निकालना है, आपको निकालना है एक्स एक्सिस मानना इसको, इसको बी बोल देते हैं, B B, B B face को एक्स मानना है, है ना, इसको एक्स मानना है, और ए जो फेस है इसको आपको ए ए बोलते हैं, इसको बाई मानना है। ए फेस को क्या मानना है, बाई मानना है, ठीक है। ए फेस को बाई मानना है, मतलब ए ए और बी बी के रिस्पेक्ट में हमको क्या निकालना है, इसका ओवरऑल सेक्शन का सीजी निकालना है, है ना।
तो आपको तो पता है, सबका पता है, ये सेमी सर्किल है। सेमी सर्कल क्या होता है, फोर आर बटा थ्री पाई, इसका क्या होता है फोर आर बटा थ्री पाई, और उसमें से इसको ऐड करेंगे। तो ये क्या है, सेक्शन टू क्या है, रेक्टेंगल है, सेक्शन वन क्या है, त्रिभुज है, है ना, इसका आज ही पढ़े हैं। तो सबका आप निकालिए और उसके बाद A one X X one, A two X two, A three X three divide बटा A one plus A two plus A three करेंगे। उस तरह से by one by two by three निकालिए। ओवरऑल इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, है ना। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करके आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, नहीं तो इसका आंसर मैं नेक्स्ट क्लास में बताऊंगा। नेक्स्ट क्लास से स्टार्ट करेंगे मोमेंट ऑफ इनर्शिया और उसका जो भी थ्योरम है वो डिस्कस करेंगे। So this is all about today session. Thank you for watching, all the best, जय हिंद। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में एक नए लेक्चर के साथ।